हेलो प्यारे बच्चों, आज हम pathan_abhiyan का गतिविधि पत्रक नंबर 22 कर रहे हैं। ये class 6 से 8 के लिए आया है और ये 11 फरवरी के लिए आया है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। यहाँ पर एक कविता दी गई है और उसके बाद कुछ प्रश्न दिए हैं। आप प्रश्न देखकर समझ ही गए होंगे कि आज की worksheet गणित विषय से संबंधित है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। चौराहे पर बैठा था अपना सोनू हलवाई, जाकर पास जो मैंने पूछा, भैया क्या है मिठाई बनाई। लड्डू इमरती जलेबी सब कुछ यहाँ से पाओ, पर दाम चुका दो सबके पहले, फिर शौक से सब कुछ खाओ। बच्चों यहाँ पर हलवाई के बारे में बात की गई है, तो ज़रूर हलवाई से ही संबंधित कुछ प्रश्न यहाँ पर होंगे। पहला प्रश्न है, कविता को पढ़िए और मिठाइयों के नामों को रेखांकित कीजिए। यहाँ पर कौन-कौन सी मिठाई के नाम हैं? लड्डू, इमरती और जलेबी। प्रश्न दो, आज सोनू हलवाई ने 80 लड्डू बनाए। उसे ये लड्डू छोटे डिब्बों में डालकर एक स्कूल में भिजवाने हैं। एक डब्बे में 5 लड्डू आते हैं। सारे लड्डुओं को डालने के लिए कितने डब्बों की जरूरत पड़ेगी? एक हलवाई ने 80 लड्डू बनाए हैं और वह किसी स्कूल में भिजवाना चाहता है और एक डब्बे में 5 ही लड्डू आते हैं। तो बताइए कितने डब्बे चाहिएंगे? तो हमें यहाँ पे 80 लड्डुओं को विभाजित करना पड़ेगा इस तरह से कि 5-5 के कितने समूह बन जाएं। 5-5 के समूह बनाने के लिए हमें इसे 5 से भाग करना पड़ेगा। भाग करने के लिए पहले हम 5 का पहाड़ा या टेबल ऐसी संख्या तक लेंगे जिसमें 8 आ जाए या जो 8 से छोटा हो। 5 को हम 1 तक लेंगे। कितना बचा? अब माइनस करेंगे, 3 बचा। ऊपर से फिर 0 उतारा हमने। अब यहाँ पर 30 हो गया। अब 5 के पहाड़े में 30 कितने पर आता है? 6 पर। तो यहाँ पर आ गया 16। इसका मतलब है हम 5 5 5 5 करके 16 बार रखेंगे तो हमारे पास 80 लड्डू पूरे हो जाएंगे। इसका मतलब सोलह डिब-, 16 डिब्बों में इन लड्डुओं को रखा जा सकता है। प्रश्न दो, लड्डुओं को डिब्बों में डालते हुए सोनू से 7 लड्डू टूट गए। अब वह कितने पूरे भरे डिब्बे स्कूल भेजेगा? उसके पास कितने लड्डू बचेंगे? यहाँ पर उसके पास लड्डू थे 80। अब उसके पास से 7 लड्डू टूट गए, तो हमें साबुत लड्डू के बारे में देखना है, तो इसलिए हम माइनस कर देंगे। अब 80 में से 7 गए तो हमारे, हमारे बचते हैं 73। हमारे पास अब 73 यानी 73 लड्डू बचे हैं और हमें हर एक डब्बे में पाँच लड्डू डालने हैं। तो अब हमारे पास पूरे भरे हुए कितने डब्बे बनेंगे और कितने लड्डू बचेंगे, इसके लिए भी हमें इसे भाग करना पड़ेगा पाँच से। तो पहले पाँच का पहाड़ा एक तक लिया, पाँच एकम पाँच, सात में से घटा देंगे इस पाँच को तो बचा दो। अब हमें ऊपर से तीन उतारना है, हमने उतारा तीन। अब हम पाँच के टेबल को इस प्रकार लेंगे कि तेईस से कम संख्या आए, यानी तेईस के पास वाली संख्या आए तो चार पर यह संख्या आ जाएगी। तो बचेंगे हमारे तेईस में से बीस में घटा देंगे, अब बचेंगे हमारे तीन। हमारे पास में चौदह डिब्बे तो पूरे पूरे भरे हुए हैं और हमारे पास अब तीन डब्बे में अब तीन लड्डू बच जाएँगे। तो इसका उत्तर है चौदह डिब्बे पूरे भरे हुए और साथ में उसके तीन लड्डू अलग से बच गए। प्रश्न तीन, सोनू ने गर्मा गर्म जलेबियाँ भी बनाई हैं। अगर एक लिफाफे में सिर्फ आठ जलेबियाँ आती हैं तो 120 जलेबियाँ डालने के लिए कितने लिफाफों की ज़रूरत होगी? अब हलवाई ने जलेबी भी बना दी, जलेबियों को डालने के लिए कितने लिफाफे चाहिए? जलेबियाँ कितनी हैं? 120। और हमें एक लिफाफे में कितनी जलेबी डालनी है? आठ डालनी। कितने लिफाफे होंगे जलेबियों को डालने के लिए? तो 120 को जब हम आठ से भाग कर देंगे तो हमारे पास इसका उत्तर आ जाएगा। अब सबसे पहले हम आठ का पहाड़ा एक तक लेंगे, हमारा आ गया आठ, बारह में से आठ गया चार, अब हमने ऊपर से उतारा ज़ीरो। अब आठ का पहाड़ा ऐसे लेंगे कि उसमें चालीस आ जाए, तो पाँच पर आ जाता है चालीस। तो इसका उत्तर हुआ पंद्रह लिफाफों की ज़रूरत होगी। अब प्रश्न चार है, सोनू के दो साथी हैं जो उसके साथ काम करते हैं। वो रोज की कमाई को आपस में बराबर बांटते हैं। उनके बंटवारे में उनकी मदद कीजिए। यहाँ पर इस हलवाई के साथ में दो लोग और भी काम करते हैं और जो भी रोज की कमाई आती है उसको आपस में बांट लेते हैं। तो ये कुल तीन लोग हैं। तो पहले दिन नौ तारीख को बारह सौ रुपये की कमाई हुई। अब बारह सौ को इस तरह से बांटना है कि तीनों को हिस्से मिल जाए बराबर बराबर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, बारह सौ को तीन से भाग कर देंगे। अब हमारा जब बारह से भाग करेंगे तो हमारे पास इसका उत्तर आ जाएगा चार सौ, यानी प्रत्येक को चार सौ चार सौ मिल जाएँगे। इसके बाद दस तारीख को उनकी कमाई हुई तेरह सौ पचास रुपये। इसको भी तीन हिस्सों में बांटना है। अब तीन के पहाड़े को लेंगे और तीन से इस तेरह सौ पचास को भाग कर देंगे और जो आएगा वह प्रत्येक का हिस्सा होगा। तीन के पहाड़े को हम चार तक लें, बारह माइनस करने से हमें मिला एक।
ऊपर से हमने उतारा पाँच। अब तीन के पहाड़े में पंद्रह कितने पर आता है? बिल्कुल सही, पाँच पर आता है। तो ये हो गया पंद्रह। अब ये ज़ीरो है तो इस इस तीन के पहाड़े में ज़ीरो नहीं आता, इसके नाम की ज़ीरो भी ऊपर लगा दी तो हमारा इसका उत्तर आया चार सौ पचास रुपये। अगले दिन कमाई हुई पंद्रह सौ साठ रुपये।
उनकी।
फिर इसे तीन हिस्सों में बांटना है तो तीन से भाग करेंगे। तीन का पहाड़ा पाँच तक लिया तो पंद्रह आ गया। अब हम ऊपर से उतार लेंगे छः। तीन के पहाड़े को किया हमने दो तक तो छः आ गया। अब यहाँ पर ज़ीरो है, इस ज़ीरो को तो हम तीन के पहाड़े में ले नहीं सकते, इसके नाम की एक ज़ीरो ऊपर लगा देंगे तो इसका आया पाँच सौ बीस रुपये। इस तरह से पहला हिस्सा चार सौ रुपये, दूसरा हिस्सा चार सौ पचास रुपये दूसरे दिन और तीसरे दिन पाँच सौ बीस रुपये। बच्चों, आज के सवाल हमारे किससे संबंधित थे? भाग करने से या विभाजित करने से संबंधित थे। इस प्रकार हम भाग करके बराबर बराबर समूह में किसी सामान को बांट सकते हैं। बच्चों, आज की worksheet आपको कैसी लगी? क्या आप भी इस तरह से अपने घर में आए हुए सामान को बहन भाइयों में बांट सकते हैं? तो बच्चों, इसी तरह से आप बांट के देखना। यहाँ पर कोविड के संदर्भ में एक उचित सम, व्यवहार संबंधी संदेश दिया गया है, उसे पढ़ते हैं। दो गज अथवा छह फीट की शारीरिक दूरी का पालन करें। बच्चों, घर पर रहें, स्वस्थ रहें और गतिविधि पत्रक करते रहें। जल्द ही नेक्स्ट worksheet के सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे। अगर आपको यह गतिविधि पत्रक, यह worksheet अच्छी लगी हो, यह वीडियो समझ आई हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।